सिस्टम यूनिट के अंदर जहां हार्ड ड्राइव और फ्लॉपी ड्राइव और सीडी रॉम लगाई जाती है, इस हिस्से को ड्राइव बे कहते हैं. सिस्टम यूनिट में ये ड्राइव्स स्क्र्यूज की मदद से लगाई जाती हैं. अगर आप सिस्टम यूनिट में लगी सीडी रॉम के सामने यानि सिस्टम यूनिट के बाएं तरफ देखें, तो आपको एक छोटा सा डिबबा नजर आएगा. इस डिबबे को पावर सप्लाई कहते हैं, क्यूंकि इसके जरिये कम्प्यूटर के तमाम हिस्सों को बिजली फराहम की जाती है. आप देख रहे हैं कि पावर सप्लाई से निकल कर कुछ तारें एक बड़े से बोड की तरफ जा रही हैं. ये तारें कम्प्यूटर के मुख्तलिफ हिस्सों को बिजली फराहम करती हैं. मदर बोड के बाएं हिस्से में ऐसे ही छोटे-छोटे बोड्स आपको नजर आ रहे हैं. इन बोड्स को इंटरफेस कार्ड्स का नाम दिया जाता है. इनको मदर बोड की स्लोट्स में लगाया जाता है और जरूरत ना होने पर निकाला भी जा सकता है. कम्प्यूटर में सिस्टम यूनिट के बाहर जो डिवाइसिज लगती हैं, उन से काम लेने या कमिनिकेट करने के लिए ये इंटरफेस कार्ड्स ही इस्तमाल होते हैं. मसलन आप जानते हैं कि हम आवाज सुनने के लिए स्पीकर्स का इस्तमाल करते हैं. सिस्टम यूनिट के अंदर जो कार्ड स्पीकर के साथ कमिनिकेट करने के लिए इस्तमाल होता है इसे साउंड कार्ड कहते हैं. जब हम एक से ज्यादा कम्प्यूटर को आपस में कनेक्ट करते हैं तो हम कहते हैं कि ये नेटवर्क बन गया है. एक कम्प्यूटर को दूसरे कम्प्यूटर से कमिनिकेट करने के लिए जिस इंटरफेस कार्ड की जरूरत होती है उसे नेटवर्क कार्ड कहते हैं. इसी तरह एक और बहुत मशूर इंटरफेस कार्ड है जिसका नाम है मॉडेम मॉडेम का काम ये है कि ये आपके कम्प्यूटर को टेलेफोन लाइन के जरिये इंटरनेट से कनेक्ट करता है इंटरनेट के बारे में आप अगले लेसन में तफसील से जान सकेंगे इसी लेसन के पहले हिस्से में आपने RJ11 Jacks के बारे में सुना था ये भी दरसल मॉडेम के साथ ही लगाए जाते हैं अब आप मदर बोर्ट पर लगी जिस डिवाइस को देख रहे हैं वो प्रोसेसर कहलाती है इसे कम्प्यूटर का दिमाग कहते हैं जिस तरह इनसान का दमाग उसके तमाम अफाल को कंट्रोल करता है इसी तरह कम्प्यूटर में होने वाले हर काम के लिए हिदायात सिस्टम यूनिट में लगा ये प्रोसेसर ही फ्राहम करता है प्रोसेसर के उपर एक छोटा सा पंखा लगा हुआ है जो प्रोसेसर को ठंडा रखने के लिए इस्तेमाल होता है क्यूंकि जब कम्प्यूटर इस्तेमाल होता है तो प्रोसेसर गर्म होता रहता है और अगर इसे ठंडा ना किया जाए तो ये खराब हो सकता है रैम चिप्स जिनके बारे में आप पहले ही जान चुके हैं ये भी मदर बोर्ड पर ही लगती हैं मदर बोर्ड पर जिस जगा रैम चिप लगाई जाती है उसे रैम की स्लोट्स कहते हैं आप ने सिस्टम यूनिट के बारे में मुखतसर सा तारूफ देखा इससे पहले आप इन्पुट और आउटपुट डिवाइसिस के बारे में भी पढ़ चुके हैं आईए अब देखें कि ये सब मिल कर किस तरह काम करते हैं आप कम्प्यूटर को जो भी डेटा इन्पुट करते हैं वो सबसे पहले मेमरी में जाकर टेंप्रेरिली स्टोर होता है फिर ये डेटा मेमरी से प्रोसेसर में जाता है और प्रोसेसिंग होती है फिर जो रेजल्ट्स निकलते हैं वो मेमरी में स्टोर होते हैं और साथ ही आउटपुट डिवाइसिस के जरिए डिस्पले होते हैं और साथ ही अगर हम चाहें तो किसी सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस यानि डिस्क वगईरा पर स्टोर भी कर सकते हैं इसी तरह हम computer से बहुत से मुफीत काम ले सकते हैं